आपने बता रहे हैं कि कप्जा करके और जो है तो ऐसा बनाया गया तो क्या यह आपके पट्टे की अराजी है। वे बारी के अंदर से मकान नहीं बनवा रहा है अपने मेरे तरब पट्टे की जमीन पर अबयत कब्जा किया जा रहा है नमस्कार मैं हूँ अन्पमनूप आप देख रहे हैं दखबर दान्योग ताजा मामला मैहर से जुड़ा हुआ है जहां तहसील छेत्र के अंतरगत ग्रा कोई भी कारवाई नहीं हो रही है जबकि कब्जा करने बाले पर दो तेन दिन का काम रोकने का आदेश दिया गया था फिर भी किसी प्रकार से कार को रोका नहीं गया है पेड़ित अपने नयाय की गुहार इस वीडियो पर सापतर से लगा रहा है आई ये देखते हैं अपने मेरे तरब दो से तीन फिट बिलर खोत के जवरजस्ति गुंड़ाई से बनवाया है मकान इसमें रमेर सिंग लोधी सहमत है उद्यपूर का और यहां वह है उत्तम सिंग लोधी इनकी सहमत से और पठवारी इसमें मिला हुआ है कहते हैं कि तुम बनाओ मकान कुछ न चला रगा है चला रख यह आपने इसका कहीं अवेदन अवेदन मैं थाने गया था यहां चौंकी देवी जी तो वो बोले कि पहले आप इस्ते लाईए अब मैं गया तो वो सनिवार इतवार फस गया उसके कारण इस्ते मिल नहीं पाया अब आज के दिन सम्मार को हो सकता है कि मिल जाए इस्ते और पुलिस बोली थी इन से कि आप चार दिन काम रोक के रखिए और पटवारी आया है यहां नाप ने तो कोई जमीन की नाप जोख नहीं किया सिर्फ अपने आदमियों से दसकत करवा ले गया है और वहां तसीलदार के पास पेस कर दिया है कागज की मिला हुआ है और कहने में एक हैता है कि आप उसको बनने देओ जो पैसा दाम हो तो मिल लीजिए आप लोग समझा होता कर लीजिए कि उसका मकान बनने दीजिए जबर जस्ती बताइए कि जमीन कितने फुट दबी है मेरी दो फिटी बाहर दबी है और 37 फिट लंबाई है मेरी जमीन मेरे को उनकी जमीन एक इंच न चाहिए और जो उनकी फस्ती है जो उनकी फस्ती है और इधर मेरे तो ले लीजिए बाकि जो मकान फस्ता तो पत्काल इसको गिरवाया जाए मेरे मेरे में आवादी में न बनवाया जाए मकान आपका नाम नराइन सिंग लोधी कहां से हैं सही लारा से पिता का नाम राम परसाल लोधी बने रहें दखवरदान नियुच के साथ धन्यवाद